हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा मैथ्स का चैप्टर 14 करेंगे जिसका नाम है Banks एंड Simple Interest। इसका हम प्रैक्टिस सेट 35 करने वाले हैं, ठीक है। तो देखो जो चैप्टर है ना, इसमें आपको क्या बताया गया है कि जो बैंक में पैसा रहता है उस पर इंटरेस्ट जो लगता है वो कैसे लगता है, कैसे आप पता कर सकते हो कि अगर इतना परसेंट इंटरेस्ट लगा है तो कितना पैसा आपको मिलेगा। या तो अगर आप बैंक से लोन लेते हो, जब बैंक से आप लोन लेते हैं आपके पापा या कोई भी, तो जो उस पर इंटरेस्ट जो रहता है कुछ परसेंट का, 10% 20% जो भी इंटरेस्ट लगता है, तो वो कितना होता है वो हम जानेंगे इस चैप्टर में। कैसे निकालते हैं वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। टेंशन मतलब एकदम आराम से सब आपको समझ में आएगा। देखो सबसे पहले कुछ चीज़ें जो आपको मैं बताता हूँ, जो आपको ये, ये प्रैक्टिस सेट करने से पहले जानना ज़रूरी है, ओके। तो देखो यहाँ पर मैंने आपके लिए लिख कर रखा है ऑलरेडी क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले देखो इंटरेस्ट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है वो आपको जानना ज़रूरी है। इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या है, देखो यहाँ पे इंटरेस्ट आई हमारा है, तो इसका फॉर्मूला क्या है, P multiply by R multiply by T upon hundred, ठीक है। तो इसमें देखो आई क्या है, इंटरेस्ट है, पी क्या है, प्रिंसिपल है, ठीक है, आर क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है, टी क्या है, टाइम है, ठीक है। तो अगर आपको इंटरेस्ट निकालना है तो ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। अगर आपको अमाउंट निकालना है, ठीक है, मतलब कि कित-, कितने रुपए का इंटरेस्ट लगा वो आपको अमाउंट जानना है, तो उसका क्या फॉर्मूला है, principal plus interest, P plus I. P क्या है, प्रिंसिपल है, आई क्या है, इंटरेस्ट है, ठीक है, क्लियर। तो चाहिए तो ये दो फॉर्मूले आप लिख लो, ये फॉर्मूला यूज करके ही आप सॉल्व कर पाओगे प्रैक्टिस सेट 35। चलो अभी हम चलते हैं प्रैक्टिस सेट की तरफ। तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है यहाँ पर प्रैक्टिस सेट 35 में, यहाँ पर बोल रहे हैं at a rate of 10% per annum what would be the interest for 1 year on rupees 6000। देखो यहाँ पर क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि अगर 10% पर एनम का इंटरेस्ट लगे तो एक साल का इंटरेस्ट क्या होगा, 6000 रुपए पे। देखो ये 10 पी सी पी ए क्या है, पी है पर, सी है सेंट, उसके बाद वापस क्या है पी, तो ये रहेगा पर, ए है एन एम, तो मतलब इसका क्या है 10% पर एनम। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक साल पर कितना इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है, कितना लगता है। ये 20% पर एनम भी हो सकता है, 30% पर एनम भी हो सकता है, ओके। यहां पर हमें क्या पूछा है कि 10% पर एनम के हिसाब से एक साल में 6000 रुपये पर कितना इंटरेस्ट होगा, ये हमें बताना है, ठीक है। तो हम कैसे करेंगे, एकदम सिंपल है। देखो सबसे पहले एक काम करते हैं, हम यहाँ पर ना कॉर्नर में हमारा फॉर्मूला लिख लेते हैं। पहले देखो इंटरेस्ट का क्या फॉर्मूला है। इंटरेस्ट का हमारा फॉर्मूला हमने क्या देखा था, P multiply by R multiply by T upon hundred, ठीक है। अमाउंट का फॉर्मूला क्या था, P प्लस आई, मतलब अमाउंट का फॉर्मूला है P मतलब प्रिंसिपल प्लस आई मतलब इंटरेस्ट, ठीक है। तो अब जो भी यूज करना रहेगा हम उसमें से एक यूज करेंगे। तो यहाँ पर देखो हमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन दी गई है, हम क्वेश्चन से देखते हैं, ओके, वो हम लिख लेते हैं। पहले देखोगे अगर आप, पहले क्या दिया गया टेन परसेंट पर एनम, तो ये हमें क्या दिया गया, आर दिया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है। तो हम ये लिख लेते हैं यहाँ पर कि हमें यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो दिया हुआ है, क्या है, टेन परसेंट है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं टेन परसेंट, ठीक है। उसके बाद हमें क्या दिया गया, अगर आप क्वेश्चन में देखोगे यहाँ पर वन ईयर, देखो टाइम दिया हुआ है कि कितने टाइम, अ, कितने टाइम के लिए हमें इंटरेस्ट ढूंढना है, तो मतलब हमें टी दिया हुआ है, टाइम कितना दिया है वन ईयर, तो यहाँ पर आप लिख दो वन ईयर, ओके। उसके बाद देखो हमें क्या दिया गया है यहाँ पर सिक्स थाउजेंड, ये क्या है, प्रिंसिपल है। प्रिंसिपल क्या होता है, जो, जो पैसा, जितने पैसे पर इंटरेस्ट लगता है ना, उस पैसे को हम प्रिंसिपल बोलते हैं। तो यहाँ पर प्रिंसिपल क्या है सिक्स थाउजेंड, तो ये हमारा पी है, तो पी क्या है हमारा, प्रिंसिपल क्या है रुपीज सिक्स थाउजेंड, ओके। अब देखो हमें इसमें से फाइंड क्या करना है, हमें क्या बोला है, what would be the interest, मतलब हमें इंटरेस्ट पता लगाना है। तो मतलब हमें आई जो है इसे हमें फाइंड करना है, पता लगाना है कि आई क्या होगा, ठीक है, इंटरेस्ट क्या होगा। तो हमें क्या करना है, सिंपली अभी हमें अपना फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा इंटरेस्ट का। तो देखो इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या था, यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, वही फॉर्मूला हम लिखते हैं, आई इज इक्वल टू, मतलब इंटरेस्ट इज इक्वल टू क्या है, P multiply by R multiply by T upon hundred. तो हम यहाँ पर लिखते हैं P multiply by R multiply by T upon hundred. अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जितनी भी वैल्यूज हमारी दी गई है सब हम लिख लेंगे। P हमारा प्रिंसिपल कितना है सिक्स थाउजेंड, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं six thousand multiply by R हमारा क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया हुआ है, देखो आर हमारा है टेन, तो यहाँ पर टेन, वापस मल्टीप्लाई बाय टी हमारा कितना दिया हुआ है वन, तो यहाँ पर हम वन लिख देंगे, वन लिख देंगे, अपॉन, अपॉन में क्या आ जाएगा हंड्रेड।
पर therefore I equal to, ठीक है। तो अब देखो आगे क्या आएगा आपका, अब इसको हम सॉल्व करेंगे, क्या आएगा हमारा आंसर। देखो ये दो जीरो कट, ये दो जीरो कट, बचा क्या sixty multiply by ten multiply by one, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, therefore I is equal to क्या आ जाएगा, सिक्सटी मल्टीप्लाई बाय टेन क्या होगा, सिक्स हंड्रेड हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय वन क्या होगा, सिक्स हंड्रेड रहेगा। किसी भी नंबर को अगर आप वन से मल्टीप्लाई करो और नंबर वैसा का वैसा ही रहेगा, चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो हमारा इंटरेस्ट आ गया, यहाँ पर आप लिख दो रुपीज सिक्स हंड्रेड, ओके। देखो अभी फाइनल आंसर आपको लिखना ज़रूरी है, मैंने आपको बार बार बोला हूँ जब भी मैं आपको कुछ कराया हूँ तो, ये तो आपके मार्क्स कटेंगे। तो आप यहाँ पे अपना फाइनल आंसर लिखो, कुछ इस तरीके से आप लिखोगे, क्या लिखोगे, the yearly interest would be rupees six hundred, ठीक है, समझ गए आप। अभी हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। तो देखो क्वेश्चन नंबर टू में आपको क्या दिया गया है यहाँ पर, यहाँ पर बोल रहे हैं Mahesh deposited rupees eight thousand six hundred fifty in a bank at a rate of six percent per annum, how much money will he get at the end of the year in all. क्या बोल रहे हैं, महेश ने eight thousand six hundred fifty rupees bank में जमा किया और उसके पैसे पर छह परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट लग रहा था, ठीक है। देखो एक चीज मैं आपको क्लियर करता हूं, मैं जो भूल गया था आपको बताना, six percent per annum, percent per annum मतलब क्या होता है, मतलब कि इतना इंटरेस्ट लगेगा पर हंड्रेड रुपीज पे, ठीक है, ओके। यहां पे क्या था, टेन परसेंट पर एनम, मतलब कि सौ रुपए पे दस परसेंट का इंटरेस्ट लगता, तो छह हजार रुपए पे कितने लगेगा वो हमने निकाला है। तो ये जो दिया रहता है ना टेन परसेंट पर एनम, मतलब कि सौ रुपए पर एक साल में दस परसेंट इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है। यहां पर उसी तरीके से देखो, अगर सौ रुपये पे दस परसेंट इंटरेस्ट लगेगा तो कितना होगा, दस रुपया होगा, ओके। उसी तरीके से यहां पर सौ रुपये पे छह परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा, ओके। तो ये जो रहता है ना परसेंट पर एनम, ये बताता है कि एक साल में सौ रुपये पर कितना इंटरेस्ट लगेगा, क्लियर। अब आगे क्या, how much money will he get at the end of the year. क्या बोले, अगर उसके सौ रुपये पे छह परसेंट एक साल में इंटरेस्ट लगेगा, उसे मिलेगा, तो उसको उसके सारे पैसे पर एक साल में कितना पैसा मिलेगा ये हमें बताना है, हमें यहाँ पर अमाउंट बताना है, ठीक है। तो हम पहले जो वैल्यूज हमें दी गई है वो हम लिख लेंगे, उसके बाद हम निकालेंगे अमाउंट, ओके। तो यहाँ पर हम लिखते हैं question number, question number two solution.
ठीक है, तो यहाँ पर देखो हमें कौन-कौन सी वैल्यूज दी गई है, सबसे पहले हम वो लिख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आप क्वेश्चन में देखोगे, यहाँ पर देखो आपको पहले ये क्या दिया हुआ है 8650, ये आपका प्रिंसिपल दिया है P, तो हम लिख देते हैं यहाँ पर P इक्वल्स टू क्या दिया है, यहाँ पर हमें दिया हुआ है 8650, ठीक है। उसके बाद देखो क्या दिया हुआ है यहाँ पर, अगर आप आगे देखोगे हमें यहाँ पर 6% पर एनम, ये क्या है हमारा आर दिया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है, तो हम लिख देते हैं यहाँ पर R, R is equal to कितना दिया है 6%, ठीक है। उसके बाद आगे देखो क्या दिया है अभी, how much money will he get at the end of the year in all, यहाँ पर हमें और बाकी, अ, एक देखो अगर आप देखोगे यहाँ पे एक साल का आपको टाइम भी दिया हुआ है, तो हम टी लिख सकते हैं, T is equal to 1 year, 1 year, ठीक है। तो इतनी वैल्यूज हमें दी गई है। हमें क्या पता लगाना है, अमाउंट, मतलब कि कितना पैसा उसे मिलेगा साल के आखिरी में। तो इसके लिए अगर हमें अमाउंट, अमाउंट का फॉर्मूला क्या है, देखो P प्लस आई मतलब प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, ठीक है। तो अगर अमाउंट आपको निकालना है तो आपको इंटरेस्ट पता रहना चाहिए, इंटरेस्ट हमें यहाँ पर पता नहीं है, ठीक है, यहाँ पे इंटरेस्ट हमें पता नहीं है। तो पहले हम इंटरेस्ट निकालेंगे ये फॉर्मूले से, उसके बाद हम अमाउंट निकालेंगे। तो इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या है वो हम लिखते हैं। इंटरेस्ट का फॉर्मूला है P multiply by R multiply by T upon 100। तो हम यहाँ पर लिखते हैं अपना इंटरेस्ट का फॉर्मूला, यहाँ पर इंटरेस्ट जो है I इक्वल्स टू क्या इंटरेस्ट का फॉर्मूला, P मतलब प्रिंसिपल मल्टीप्लाई बाय आर मतलब rate of interest multiply by T मतलब टाइम अपॉन 100, ठीक है। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर आपका P कितना है, प्रिंसिपल कितना है eight six five zero, eight thousand six hundred fifty multiply by R कितना है 6%, तो 6 मल्टीप्लाई बाय टी कितना है 1। अगर देखो आपको टी नहीं दिया रहे, समझ लो कोई क्वेश्चन में टाइम नहीं दिया हो तो आप 1 ले सकते हो, ठीक है, 1 आप खुद से ले लो। अगर समझ लो टाइम कभी आपको 2 साल 3 साल दिया रहे तो आपको 2 3 लिखना है, 5 ईयर दिया रहे तो 5 लिखना है, अगर कुछ नहीं दिया है तो आप 1 लिख दो, ओके। तो ये यहाँ पर आपका डिनोमिनेटर में आएगा 100, ओके। अब इसे हम सॉल्व करते हैं, देखो ये 0 कट, ये 0 कट, ठीक है। अब यहाँ पर 10 है, ये देखो यहाँ पर देखो टू फाइव ज़ा टेन, टू थ्री ज़ार सिक्स, देखो यहाँ पर फाइव वन ज़ार फाइव, अब देखो यहाँ पर फाइव वन ज़ार फाइव बचा थ्री, सिक्स लेके कितना है थर्टी सिक्स, तो फाइव सेवन ज़ार क्या होता है थर्टी फाइव, तो देखो थर्टी सिक्स में से थर्टी फाइव गया वन बचा और ये फाइव हो जाएगा फिफ्टीन, तो फाइव थ्री ज़ार क्या होता है फिफ्टीन, तो ये हमारा पूरा कट हो गया। तो अब बचा गया one one hundred seventy three multiply by three multiply by one. तो अब हम इसे लिखते हैं one hundred seventy three multiply by three multiply by one, ठीक है, ये नीचे वन है, नहीं लिखोगे आप चलेगा। अब देखो क्या हमें आंसर मिलेगा इसे मल्टीप्लाई करके। यहाँ पर देखो वन को अगर आप मल्टीप्लाई किससे भी करो आंसर सेम आने वाला है, तो हम सिर्फ ये दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं, हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखो क्या होगा, थ्री थ्री ज़ार क्या होता है नाइन, थ्री सेवन ज़ार क्या होता है ट्वेंटी वन, तो यहाँ पर ट्वेंटी वन का हमारा वन यहाँ पर और टू कैरी ओवर में, और यहाँ पर थ्री वन ज़ार थ्री क्या होता है थ्री प्लस टू क्या हो जाएगा फाइव, यहाँ पर हमारा, हमारा आंसर क्या आएगा फाइव हंड्रेड नाइनटीन। तो मतलब कि जो हमारा इंटरेस्ट जो आया है वो कितना है फाइव हंड्रेड नाइनटीन। तो आप यहाँ पर लिख सकते हो therefore I equals to five hundred nineteen. अब इसकी हेल्प से हम निकालने वाले हैं अमाउंट, कि अमाउंट कितना मिलने वाला है, अ, महेश को साल के एंड में। तो हम यहाँ पर लिखेंगे अमाउंट, अमाउंट का क्या है सिंबल ए इक्वल्स टू, क्या फॉर्मूला है अमाउंट का, पी प्लस आई, मतलब प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो पी कितना था हमारा, प्रिंसिपल कितना था eight thousand six hundred fifty, तो ये हम लिखेंगे eight thousand six hundred fifty plus I अभी हमने निकाला है कितना है फाइव हंड्रेड नाइनटीन। तो दोनों को ऐड करते हैं, देखते हैं हमारा आंसर क्या आता है। तो यहाँ पर देखो जब हम दोनों को ऐड करेंगे, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो हम साइड में करते हैं, अच्छे से समझेगा। Eight thousand six hundred fifty plus five hundred nineteen, zero plus nine क्या होगा नाइन रहेगा, five plus one six, six plus five eleven का वन यहाँ पर, दूसरा वन कैरी ओवर में, एट प्लस वन क्या हो जाएगा नाइन, नीचे कुछ भी नहीं है इसके लिए हम एट प्लस वन डायरेक्ट किए नाइन। तो मतलब कि कितना अमाउंट मिला साल के एंड में महेश को, rupees nine thousand one hundred and sixty nine. ठीक है, तो हम यहाँ पर लिख लिख देते हैं कितना है rupees nine thousand one hundred and sixty nine. Clear. अब हम क्या करेंगे, हमारा फाइनल आंसर लिख लेंगे, लिखेंगे जो लिखना बहुत ज़रूरी है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे हमारा आंसर कैसे आप लिखोगे? इस तरीके से आप लिखोगे। क्या रहेगा? Mahesh will get rupees nine thousand one hundred and sixty nine at the end of the year. मतलब कि महेश को जो अमाउंट मिलेगा, जो पैसा मिलेगा, वो, वो रहेगा nine thousand one hundred and sixty nine. Clear? ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें क्या दिया गया है। यहाँ पर देखो क्या बोले, अहमद चाचा borrowed twenty five thousand at twelve percent per annum for a year. क्या बोले, अहमद चाचा ने पच्चीस हज़ार रुपये लेकर आए ट्वेल्व परसेंट पर एनम एक साल के लिए। मतलब कि ट्वेल्व परसेंट पर एनम, मैंने क्या आपको बताया, परसेंट पर एनम मतलब क्या होता है, मतलब कि इतने परसेंट इंटरेस्ट लगेगा सौ रुपये पर, मतलब कि सौ रुपये पर बारह परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा। तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ पर कितना लगेगा वो हमें निकालना पड़ता है। ओके, अब आगे क्या है, what amount will he have to return to the bank at the end of the year. क्या बोले, अगर उसने, उन्होंने अहमद चाचा ने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ लाए हैं ट्वेल्व परसेंट पर एनम के हिसाब से, आ, मतलब इतना इंटरेस्ट लगने वाला है ट्वेल्व परसेंट का, तो इन्हें एक साल बाद बैंक को कितना पैसा वापस लौटाना पड़ेगा वो हमें निकालना है। तो यहाँ पर भी हमारा मेन क्या है, अमाउंट निकालना है। तो अमाउंट निकालने के लिए सबसे पहले हम इंटरेस्ट निकालेंगे, क्योंकि अमाउंट का फॉर्मूला क्या है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो हमें इंटरेस्ट जान, जानना जरूरी है अमाउंट अमाउंट निकालने के लिए। ओके, तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। ये भी एकदम ईजी है, आपको अच्छे से समझेगा, आप टेंशन मत लो। तो ये हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री है। तो हम यहाँ पर डाल देते हैं क्वेश्चन थ्री। क्वेश्चन थ्री का ये हमारा सॉल्यूशन। तो यहाँ पर पहले हम जितने हमें इंफॉर्मेशन दी गई है वो लिख लेते हैं। तो देखो क्वेश्चन में आप देखोगे क्या इंफॉर्मेशन दी गई है आपको। पहले देखो अहमद चाचा बोरोड रुपीज़ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ये क्या है हमारा, ये हमारा प्रिंसिपल है, मतलब पी है। तो हम लिख लेते हैं हमारा प्रिंसिपल पहले। तो आप लिखो यहाँ पर पी इक्वल्स टू कितना है, रुपीज़ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। यहाँ पर हम लिख देते हैं रुपीज़ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ओके, ये हमें दिया गया है। अब देखते हैं क्वेश्चन में और क्या दिया गया है हमें। देखो ट्वेल्व परसेंट पर एनम, ये हमें क्या दिया है, आर, रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो हम ये भी लिख देते हैं, आर हमें दिया हुआ है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है ट्वेल्व परसेंट। ठीक है, आगे क्वेश्चन में क्या दिया गया है, फॉर अ ईयर, कितने, एक साल के लिए। तो मतलब हमें ये टी दिया गया है, टाइम भी दिया गया है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं टी इक्वल्स टू कितना है, वन ईयर। ओके, अब देखते हैं आगे कुछ और हमें दिए गए हैं। What amount will he have to return to the bank at the end of the year. हमें यहाँ पर पूछ रहे हैं कि अहमद चाचा को बैंक को कितना पैसा वापस देना पड़ेगा अगर ट्वेल्व परसेंट इस पर इंटरेस्ट लगेगा तो। मतलब हमें यहाँ पर क्या करना है, अमाउंट फाइंड करना है। क्या अमाउंट, ए हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले अमाउंट फाइंड करने का फॉर्मूला क्या है, P प्लस आई, मतलब प्रिंसिपल प्लस, प्लस इंटरेस्ट। तो हमें इंटरेस्ट भी नहीं पता है, तो सबसे पहले हम इंटरेस्ट निकालेंगे। तो इंटरेस्ट निकालने का फॉर्मूला क्या है, आप यहाँ पर लिखो इंटरेस्ट ब्रैकेट में आई डाल दो, इक्वल्स टू क्या फॉर्मूला है, P multiply by R multiply by T upon hundred, ठीक है। तो यहाँ पर देखो हम अभी वैल्यू स्प्लिट करते हैं। पी हमें क्या दिया है, प्रिंसिपल हमें देखो क्वेश्चन में दिया गया था 25,000, तो हम यहाँ पर डाल देते हैं 25,000 मल्टीप्लाई बाय आर हमें कितना दिया है, देखो आर 12% था तो मल्टीप्लाई बाय 12 मल्टीप्लाई बाय टी कितना था 1 ईयर, तो यहाँ पे 1 अपॉन 100। अब देखो इसको हम सॉल्व करते हैं, ये दो जीरो कट दो जीरो कट, बचा क्या 250 मल्टीप्लाई बाय 12 मल्टीप्लाई बाय 1। तो देखो मल्टीप्लाई करते हैं क्या आएगा हमारा आंसर। तो यहाँ पर देखो हम क्या करेंगे, 250 मल्टीप्लाई बाय 12 शिफ्ट करेंगे। 1 अगर मल्टीप्लाई में दिया है, 1 से आप कोई भी नंबर को मल्टीप्लाई करो वैसा का वैसा ही रहेगा। तो हम सिर्फ ये दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, हमारा आंसर मिल जाएगा। तो देखो 12 जीरो ज़र क्या होता है 0, 12 फाइव ज़र क्या होता है 60, तो 60 का 0 यहाँ पर और 6 कैरी ओवर में। 12 टू ज़र क्या होता है 24 प्लस जो 60 का 6 कैरी ओवर में था, तो 24 प्लस 6 क्या होगा 30, तो मतलब कि रुपीज़ 3000 का इंटरेस्ट लगा। अब हमें पता क्या करना है, हमें अमाउंट निकालना है, ओके, कि अहमद चाचा को कितना पैसा वापस देना पड़ेगा बैंक को एक साल के बाद। तो अमाउंट का फॉर्मूला भी लिखते हैं। अमाउंट, अमाउंट का फॉर्मूला क्या है, इक्वल्स टू, अमाउंट का फॉर्मूला है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो यहाँ पर हमें प्रिंसिपल दिया हुआ था, इंटरेस्ट हमने निकाल लिया है। प्रिंसिपल क्या दिया हुआ था, रुपीज़ 25,000, तो हम यहाँ पे लिखते हैं 25,000 प्लस इंटरेस्ट कितना निकाला 3,000, तो दोनों को प्लस करके कितना आ जाएगा 25,000 प्लस 3,000 28,000, ओके। मतलब कि अहमद चाचा को एक साल के बाद बैंक को 28,000 रुपीज़ वापस करने पड़ेंगे, ठीक है। तो अभी देखो हम अपना फाइनल आंसर लिखते हैं, कैसे लिखेंगे हम, यहाँ पर लिखो आंसर। तो ऐसे आप लिखोगे कि अहमद चाचा will have to return rupees 28,000 to the bank, मतलब कि अहमद चाचा को बैंक को 28,000 रुपीज़ वापस करने पड़ेंगे एक साल बाद, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 3 हो गया। अभी हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पर, जो हमारा लास्ट है। देखते हैं क्या दिया है हमारे क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 पर।
Kisan Rao wanted to make a pond in his field. क्या बोले, किशन राव को अपने फील्ड में एक पॉन्ड बनाना था, एक तालाब बनाना था। Okay, he borrowed 35,250 from a bank at an interest rate of 6% per annum. क्या बोले, उन्होंने इस कारण एक बैंक से लोन लिया, कितने का, 35,250, और इस पर जो इंटरेस्ट लगने वाला था वो था 6% पर एनम का। How much interest will he have to pay to the bank at the end of the year. क्या बोले हैं कि साल के एंड में किशन राव बैंक को कितना इंटरेस्ट देगा, ये हमें बताना है। ठीक है, एकदम सिंपल है, देखते हैं हम इसमें क्या करना है। तो चलो हम लिखते हैं अभी यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 4, इसका हमारा सॉल्यूशन। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमें गिवन में दिया हुआ है, जो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, वो सारी चीज़ें हम लिख लेते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, Kishan Rao wanted to make a pond in his field, he borrowed 35,250। ये हमें क्या दिया है, प्रिंसिपल पी दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे लिखते हैं पी इक्वल्स टू कितना है, रुपीज 35,250। ओके, आगे क्या है अभी, at an interest rate of 6% per annum. ये हमें क्या दिया गया है, 6% पर एनम, ये हमें आर दिया हुआ है। तो हम यहाँ पर लिखते हैं आर इक्वल्स टू कितना है, 6%। बाकी क्या है, how much interest will he have to pay to the bank at the end of the year. अभी देखो यहाँ पर हमें, यहाँ पर भी इसके अलावा हमें इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है कुछ। हमें क्या बोल रहे हैं अभी, अभी हमें इंटरेस्ट फाइंड करना है। तो हमें फाइंड क्या करना है वो हम लिख देते हैं। हम यहाँ पर आई क्या रहेगा, मतलब इंटरेस्ट क्या रहेगा वो हमें फाइंड करना है। ठीक है, तो सबसे पहले देखो आई का फॉर्मूला क्या होता है, इंटरेस्ट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है वो हम लिखते हैं। यहाँ पर इंटरेस्ट, इंटरेस्ट ब्रैकेट में आप आई डाल दो चाहिए तो इक्वल्स टू क्या फॉर्मूला है, पी मतलब principal multiply by rate of interest multiply by T upon 100 equals to, अभी देखो यहाँ पे इक्वल टू का साइन डालते हैं। प्रिंसिपल कितना है 35,250, तो हम डालते हैं यहाँ पर 35,250 मल्टीप्लाई बाय आर कितना है 6, यहाँ पर 6 डालते हैं, मल्टीप्लाई बाय टी। देखो टी आपको नहीं दिया है, मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, कहीं पर भी अगर आपको टी नहीं दिया है, टाइम नहीं दिया हुआ है, तो आप क्या करोगे वहां पर आप 1 डाल दोगे। ओके, अपॉन डिनोमिनेटर में क्या आएगा 100।
अब सॉल्व करते हैं इसे। तो यहाँ पर देखो ये एक ज़ीरो कट, यहाँ से एक ज़ीरो कट, यहाँ पर आ जाएगा टू फाइव ज़ार टेन, टू थ्री ज़ार सिक्स। अब हम आगे क्या करते हैं, इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं, फिर आगे सॉल्व करेंगे। तो देखो यहाँ पर आप, अ, मल्टीप्लाई करो, थ्री फाइव ज़ार क्या होता है फिफ्टीन। देखो वन से मल्टीप्लाई नहीं करोगे चलेगा क्योंकि आंसर सेम आने वाले हैं। तो हम थ्री और इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री फाइव ज़ार क्या होगा आपका फिफ्टीन, तो फिफ्टीन का फाइव यहाँ पर और वन कैरी ओवर, थ्री टू ज़ार क्या होगा सिक्स, प्लस वन कैरी ओवर वाला क्या हो जाएगा सेवन। उसके बाद क्या थ्री फाइव ज़ार क्या होगा आपका फिफ्टीन, तो फिफ्टीन का फाइव यहाँ पर और one carry over, three three ज़ार क्या होता है नाइन, प्लस वन कैरी ओवर वाला क्या हो जाएगा टेन, अपॉन नीचे क्या था फाइव। तो अभी ये बचा है। अब हम क्या करेंगे, इसे डिवाइड करेंगे तब हमें मालूम पड़ेगा हमारा आंसर क्या है, इंटरेस्ट क्या है। तो यहाँ पर डिवाइड करते हैं one zero five seven five divide by five. Okay, अब देखो यहाँ पर फाइव टू ज़र क्या होगा, देखो यहाँ पर टेन है, यहाँ पे फाइव है, तो फाइव टू ज़र टेन, तो माइनस यहाँ पर होगा zero minus zero zero, one minus one zero, ये फाइव नीचे आएगा। फाइव वन ज़र क्या होता है फाइव, फाइव माइनस फाइव क्या हो जाएगा जीरो। अब ये सेवन नीचे आएगा, फाइव देखो अभी सेवन हमें कैसा नंबर पढ़ना है, न, ऐसा टे-, टेबल, फाइव का टेबल पढ़ना है, ऐसा नंबर जो सेवन के बराबर है उससे छोटा हो, उससे बड़ा ना हो। तो देखो फाइव वन ज़र फाइव, ओके, सेवन माइनस फाइव क्या हो जाएगा टू। अब ये वाला फाइव नीचे आएगा। अब देखो फाइव फाइव ज़र क्या होता है ट्वेंटी फाइव, ठीक है, five minus five zero, two minus two zero, क्या है हमारा answer two thousand one hundred and fifteen, ये हमारा आंसर है। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं हमारा आंसर क्या है rupees two thousand one hundred and fifteen, ये हमारा इंटरेस्ट है। ठीक है, जो, अ, किशन राव को देना पड़ेगा बैंक को एक साल के बाद। ठीक है, तो अब, अब हम अपना फाइनल आंसर लिख देते हैं, जो लिखना बहुत ज़रूरी है। हम यहाँ पर लिखते हैं आंसर, क्या लिखेंगे हम, कुछ इस तरीके से आप लिखोगे कि Kishan Rao will have to pay rupees two thousand one hundred and fifteen as an interest to the bank, मतलब कि किशन राव को बैंक को दो हज़ार एक सौ पंद्रह, two thousand one hundred and fifteen rupees bank को देना पड़ेगा इंटरेस्ट का। ठीक है, समझ गए आप। तो यहाँ पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। इसके साथ साथ हमारा Practice Set 35 भी कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको अच्छे से समझा होगा। आप इसको अच्छे से पढ़ लो, इसके अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, ताकि अगर आपका टेस्ट हो तो आपके फुल मार्क्स आए। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.